Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे bank Nifty analysis for tomorrow. तो आज Banknifty बंद हुआ है 36,090 पे, लगभग 365 पॉइंट लॉस के साथ, लगभग 1% नीचे। तो चलो देखते हैं चार्ट पे अभी Banknifty किस तरह से दिख रहा है। यहाँ हम वीकली चार्ट पे देखेंगे तो फ्लैट ट्रेड कर रहा है फॉर the week, और यहाँ हमें ब्लू कैंडल दिख रही है क्योंकि हम जहाँ ओपन हुए थे उसके ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। तो यहाँ क्लियरली साइन दिख रहा है कि हम सपोर्ट ले रहे हैं, मगर ऊपर के लेवल पे मल्टीपल रेजिस्टेंस है, तो मुझे नहीं लगता कि हम ऊपर का लेवल ज़्यादा देख पाएंगे Banknifty में। हो सकता है कि ऊपर के रेजिस्टेंस टच करने के बाद हम जो है फिर से हमें यहाँ अच्छा खासा फॉल देखने को मिल सकता है और एक बड़ा सा फॉल आ सकता है, क्योंकि हम अभी जो ट्रेड कर रहे हैं वो 50 वीक एवरेज के अराउंड ट्रेड कर रहे हैं। अगर इसके नीचे स्लिप करते हैं तो आपको एक बड़ा सा फॉल आते हुए दिखेगा मार्केट में, जो बहुत ही डीप डाउन मार्केट को 30-31 हज़ार के लेवल की तरफ लेकर जा सकता है इन मीडियम टर्म। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे जो मेरा स्ट्रेटजी था, मैंने कहा था कि हम रेजिस्टेंस के अराउंड सेल करेंगे। अगर कल जिन्होंने लगभग हाई लगाया था 600 का, 36,600 का, तो उसके अराउंड अगर शॉर्ट लिया होता या फिर एक्यूमुलेशन किया होता तो आपको जो है तो आज फिर से हमें 35,800 के टारगेट अचीव करते हुए दिखा Banknifty. तो लगभग 800 पॉइंट नीचे गिरते हुए दिखा हमने। नीचे के लेवल से थोड़ा सा रिकवर होके लगभग 365 पॉइंट के साथ हम बंद हुए हैं। मगर यहाँ जो है तो हम 50 और 200 डेज एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहे हैं, और मुझे लगता है कि फिर से आपको जो है तो ऊपर के लेवल से अच्छा खासा सेल ऑफ आते हुए दिखेगा, और मुझे लगता है कि एक डाउन साइड मोमेंटम की स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ मेरा सेल ऑन राइज व्यू रहेगा with a strict stop loss. यहाँ रेंज बड़ी हो सकती है तो उसकी वजह से थोड़ा सा दिक्कत आ सकता है, क्योंकि वोलेटिलिटी में रेंज बड़ी हो जाती है। मगर अगर आपको सेल करना है तो मेरा ख्याल रहेगा कि 36,400 से लेकर 700 के बीच में हम शॉर्ट एक्यूमुलेट कर सकते हैं। 900 के ऊपर स्टॉप लॉस रहेगा, और जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा मेरा वो रहेगा 35,200 का। 800 का टारगेट हमने लगभग दो बार अचीव कर चुके हैं। तो यहाँ ऊपर के लेवल पे अगर मार्केट मिलता है, Banknifty में मिलता है, तो हम सेल करके चलेंगे विद अ स्ट्रिक्ट स्टॉप loss. और ये व्यू जो है तो क्योंकि मार्केट कभी कभी कंसोलिडेशन में चला जाता है, तो ये व्यू थोड़ा सा शॉर्ट टर्म के लिए, ये कल के लिए ही वैलिड नहीं रहेगा। कल जो है तो कल का व्यू हम देखते हैं आवरली चार्ट पे किस तरह से दिखता है। मगर एक आपको परफेक्ट शॉर्ट चाहिए तो परफेक्ट शॉर्ट लेवल है 36,700 के अराउंड, स्टॉप लॉस 950 के ऊपर। अगर 700 पे मिलता है तो 950 के ऊपर स्टॉप लॉस रखना है, और आपका जो पोजिशनल टारगेट रहेगा वो 35,200 का रहेगा। तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से देखेंगे तो वो ट्रेड आपको लगभग 1:4 1:5 रिस्क रिवॉर्ड देती है। तो वो एक परफेक्ट शॉर्ट ट्रेड रहेगी अगर हमें Banknifty 36,700 के अराउंड मिलता है तो। <clears throat> अभी देखते हैं आवरली चार्ट। तो आवरली चार्ट पे आप देख सकते हो कि हमने गैप डाउन शुरुआत की थी, वहाँ से रिकवरी होके सपोर्ट लिया पिछले वीक का जो लो था उसके अराउंड, वहाँ से बाउंस बैक किया, फिर से जो 50 आवर का जो एवरेज है उसके अराउंड रेजिस्टेंस लिया, वहाँ से फिर सेल ऑफ देखा। तो यहाँ फिर से ट्राई कर सकता है। तो यहाँ जो है तो अगर आपको इंट्राडे में शॉर्ट जाना है तो मेरी शॉर्टिंग की लेवल रहेगी लगभग 500 और 600 के अराउंड, या फिर आपको पकड़ के चलिए 500 और 700 के बीच में एक 200 पॉइंट की रेंज है। तो एक लॉट आप यहाँ बेच सकते हो 36,500 पे, एक 700 पे बेच सकते हो। आपका स्टॉप लॉस रहेगा 900 के ऊपर और जो टारगेट बनेगा आपका वो रहेगा 35,200 का फॉर the week. ये कल भी आ सकता है या फिर परसों आ सकता है। और यहाँ जो है तो जिस तरह से हम नीचे के लेवल से बाउंस बैक कर रहे हैं, हो सकता है कि मार्केट जो है तो एक शॉर्ट कवरिंग रैली दिखाए जो इसको लेकर जा सकती है 36,700 के अराउंड। अगर वहाँ मिलता है तो एक परफेक्ट शॉर्ट बनेगा। अगर वैसे नहीं बनता है तो आपको जो है तो अगर मार्केट नीचे खुलता है तो आपका स्टॉप लॉस रहेगा लगभग 36,000 के ऊपर। तो नीचे मगर वो उसमें रिस्क ज़्यादा रहेगा और उसमें स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की भी ज़्यादा संभावना है। तो वो ट्रेड मैं शायद नहीं लेना चाहूँगा। अगर मुझे 700 के अराउंड मिलता है तो ही मैं शॉर्ट जाऊँगा मार्केट में। अगर नीचे खुलता है तो आप शॉर्ट ले सकते हो, मगर मोस्ट प्रोबेबली वो फेल हो सकता है क्योंकि वोलेटिलिटी में वो स्टॉप लॉस ट्रिगर हो सकता है। तो I will not take that trade. नीचे जो है तो नेक्स्ट टारगेट मेरा रहेगा 35,200 का। उसका मुझे लगता है कि अगर नीचे खुलता है तो हम जो है तो उसके तरफ बढ़ सकते हैं और उस प्ले को हम ऑप्शन के साथ भी प्ले कर सकते हैं। यहाँ जो है तो ऑप्शन में हम जो है तो इन the money अगर 700 पे मिलता है तो 800 का पुट ऑप्शन में एक्यूमुलेशन करेंगे और मुझे लगता है कि उस ऑप्शन में हमें अच्छा खासे गेन देखने को मिल सकते हैं अगर कल ही मार्केट 35,200 पे जाता है तो। अगर नीचे खुलता है मार्केट तो आपको 36,000 का जो पुट ऑप्शन है उस पर फोकस करना है। अगर मार्केट उसके नीचे खुलता है तो मोस्टली आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि in the money put option पे फोकस कीजिए और वो भी स्टॉप लॉस के साथ। यहाँ जो है तो मल्टीपल गैप्स क्रिएट किए हुए हैं मार्केट में, आप देख सकते हो कि आज भी गैप डाउन खुला है, तो ये गैप फिल करने के लिए मार्केट ऊपर आ सकता है। इसी की वजह से अगर गैप डाउन होता है तो I will only wait and watch, और या फिर जो इंट्राडे स्कैल्पिंग रहेगी वो करूँगा। बाकी I will not take a bigger trade, क्योंकि यहाँ जो है तो जो गैप्स क्रिएट हुए हैं वो फिल करने के लिए मार्केट कभी भी रिवर्स हो सकता है और उसकी संभावना भी ज़्यादा है। एक बार रेजिस्टेंस को टच करने के बाद फिर मार्केट नीचे गिरना शुरू होगा। तो करंटली मार्केट जो है तो बीच में ही ट्रेड कर रहा है, टारगेट और रेजिस्टेंस के बीच में ही है, तो यहाँ ट्रेड करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। आप कर सकते हो, मगर आपको करना है तो स्टॉप लॉस के साथ करना होगा और स्टॉप लॉस खाने की भी आपको तैयारी रखनी होगी, क्योंकि यहाँ जो है तो कभी भी रिवर्सल आ सकता है और रिवर्सल जो है तो जब आएगा तो रेजिस्टेंस को टच करने के लिए या शॉर्ट कवरिंग रैली भी आ सकती है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा दिक्कत भरा सिनेरियो है। मगर आपका जो अगर आपको ट्रेड लेना ही है और आपको एक टारगेट रखना है तो मेरा टारगेट रहेगा 35,200 का Banknifty पे। उस टारगेट के लिए हम शॉर्ट साइड पे प्ले करेंगे with a put option, intraday में स्कैल्पिंग के थ्रू या फिर इंट्राडे ट्रेड के थ्रू या फिर आप फ्यूचर के थ्रू भी आपको उसको जो है तो प्ले कर सकते हो। तो I hope so कि जो एनालिसिस है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको प्रीमियम सर्विस चाहिए for sure short index future and option calls तो मेरी सर्विस ज्वाइन कर सकते हो, उसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। And thank you for watching this video.
Icon. Never miss an update.